बल्लवगर से एक बड़ी खबर सामने आ रही है आपको बता दे कि हर्याणा के कैबिनेट मंत रीश्री मूलचन शर्मा ने से 23 में बनाए जाने वाले प्राथमिक स्कूल की नई इमारत के कारे का किया शिलान्यास आपको बता दे कि लगबग एक करोर बीस लाख रुपे की लागत से तयार होगी इमारत स्कूल के नन्ने बच्चों को मिलेगा पढ़ने के लिए स्वच और भैतर माहौल कैबिनेट मंतरी श्री मूलचन शर्मा ने कहा कि सिक्षा बेहत जरूरी है सिक्षा का बटवारा नहीं हो सकता इसलिए उनका उद्देश्य बल्लवगड विधानसभा को सिक्षा के शेत्र में नमबर वन बनाना है आपको बता दे कि कैबिनेट मंत्री मूलचन शर्मा ने कहा कि पूरे हर्याणा को सिक्षा का बड़ा हब बनाने का काम भाजपा सरकार कर रही है सेक्टर वासियों की समस्याओं को सुनते हुए उन्होंने कहा कि बल्लवगर विधान सभा में पीने की पानी की कोई कमी नहीं रहीगी बल्लवगर से एक बड़ी ख़बर सामने आ रही है आपको बता दे कि हर्याणा के कैबिनेट मंत्री श्री मूलचन शर्मा ने सेक्टर 23 में बनाए जाने वाले प्रात्थमिक स्कूल की नई इमारत के कारे का किया शिलान्यास आपको बता दे कि लगबग एक करोर बीस लाख रुपे की लागत से तयार होगी इमारत स्कूल के नन्ने बच्चों को मिलेगा पढ़ने के लिए स्वच और भैतर माहौल